अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका टीचर राहील और आज आप देख रहे हैं गेस्ट पोस्टिंग की क्लास नंबर सेवन, जिसका टॉपिक है DR. तो इस DR का मतलब होता है Domain Rating. जैसे हमने कहा, बात की थी कि mozbar भी एक वेबसाइट है जो हमें एक ratting देती है, इसी तरीके से ahref एक वेबसाइट है जो हमें ratting देती है। ahref का जो क्रोलर है which was the second best crawler of the internet, मतलब कि सबसे ज़्यादा जो बेहतर सर्च का डाटा होता है वो गूगल के पास है और सेकंड ahref के पास होता है। तो बेसिकली आज ahref के अंदर हम देखेंगे कि what is domain rating. हमारे पास सिर्फ दो या तीन ही ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो हमारे एडमिन मांगते हैं। एक तो हमारे एडमिन डीए को कंसीडर करते हैं, दूसरा dr को कंसीडर करते हैं। सेम विद क्लाइंट्स के क्लाइंट्स भी हमारे डीए और dr पे ही जो है ना वो खेल रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि हमें अच्छा अच्छा डीए डीए वाली वेबसाइट चाहिए या dr वाली वेबसाइट चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे टोटल के हम इस dr को किस तरीके से निकाल सकते हैं और इसके अलावा कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो जैसे कि मैंने कहा था DR domain rating, तो सबसे पहले हम देखते हैं what is DR. Basically हमारे पास मल्टीपल साइट्स होती हैं जो कि हमें ratting देती है। सिर्फ ahref और mozbar ही हमें ratting नहीं देता। अगर आप सिमिलर वेब को एक्सप्लोर करेंगे, इससे पहले एलेक्सा रैंक होता था उसको एक्सप्लोर करेंगे, सेमरिश को एक्सप्लोर करेंगे, तो ये सारी की सारी वेबसाइट्स हमें जो है वो एक ratting देती है और हमें कहती है कि आपका मेरी नज़र में ये स्कोर है। ठीक है, इसकी एग्जांपल आप इस तरीके से ले सकते हैं कि फैसलाबाद बोर्ड जो हमें फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो की जो रिज़ल्ट है या जो हम लिखते हैं उसकी बेसिस के ऊपर नंबर दे रहा है ग्यारह सौ में से। ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारे नंबर परसेंटेज के अंदर सिक्सटी परसेंट आ जाते हैं। इसी तरीके से एक और बोर्ड है लाहौर बोर्ड। ठीक है, अब वो भी हमारी फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो को ही कंसीडर करके नंबर दे रहा है, लेकिन हो सकता है कि हमारे उनके अंदर उस लाहौर बोर्ड के अंदर जो परसेंटेज बने वो सेवेंटी थ्री बने, हो सकता है इससे भी कम बने। तो इसी तरीके से जिस तरह लाहौर बोर्ड, फैसलाबाद बोर्ड हमें डिफरेंट हमारे मैट्रिक्स, हमारे जो हमने रिज़ल्ट परफॉर्म किया होता है, जो हमने पेपर्स में लिखा होता है, उसकी बेसिस के ऊपर नंबर देता है। इसी तरीके से mozbar.com और ahref.com क्या करता है, दोनों ही हमें नंबर देते हैं। सेम विद अगर मुल्तान बोर्ड की बात कर ले तो हम उसे सेमरिश भी कह सकते हैं।
तो हमें जो नंबर मिल रहे हैं, जो हमें एक परसेंटेज मिल रही है, हमें कह रहे हैं कि मेरी नज़र में आपकी इतनी वैल्यू है, वो चीज़ चलती है। अब वो सिर्फ दो लोगों की चलती है, एक किसकी चलती है moz.com की और दूसरी किसकी चलती है ahref की। जो ahref है वो आपको जो Domain Rating देता है, DR उसे कहते हैं, तो वो बेसिकली आपके ऑन दी करंट प्रोफाइल देता है कि आपकी वेबसाइट के ऊपर इस टाइम कितने विजिटर्स आ रहे हैं, वो क्या आपको ratting दे रहे हैं, कितने आपकी वेबसाइट के ऑर्गेनिक कीवर्ड्स हैं। तो इन चीज़ों की बेसिस के ऊपर क्या आपको ratting मिलती है, इसे हम DR कहते हैं। अच्छा, अब कैलकुलेट, देखिए हमारे टॉपिक में था कैलकुलेट ऑन what, वो मैंने आपको बता दिया कि हमारी जो वेबसाइट की करंट सिचुएशन होती है उसकी बेस के ऊपर हमें जो है ratting मिलती है। Where we use D R, definitely हम DR यूज़ करते हैं अपने क्लाइंट्स के साथ, उनको शेयर करते हैं कि इस वेबसाइट की इतना DR है। आमतौर पे जो अच्छे क्लाइंट्स होते हैं वो DR को प्रेफर करते हैं, क्योंकि हमारे पास डीए को बड़े फेक तरीक़ों से भी बढ़ाया जा सकता है, नो डाउट DR को भी बढ़ाया जा सकता है, लेकिन DR इतने हद तक जो है वो इंक्रीज़ नहीं होता। ठीक है, वेबसाइट ऑर्गेनिक ट्रैफिक, अच्छा इसमें यह है कि हमारे पास जो सबसे अच्छी हम कंसीडर करते हैं कि इस वेबसाइट की जो मैट्रिक्स है वो ठीक है, जिस तरीके से अगर आप सिमिलर वेब में जाएंगे वो आपको बताएगा कि मंथली ट्रैफिक कितनी है आपकी वेबसाइट पे। अगर आप ahref पे जाएंगे वो भी आपको बताएगा। आप SEO quack से भी हम क्या करते हैं, ट्रैफिक देखते हैं, लेकिन तीनों की अगर आप देखेंगे तो वो डिफरेंट भी हो सकती है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक वेबसाइट की ले जाता हूँ, टाइम बिजनेस न्यूज़। अच्छा, अगर हम इसे SEO quack से देखें तो हमारी इसकी ट्रैफिक कितनी आ रही है, 29.9। अगर मैं जाता हूँ सिमिलर वेब के अंदर, ठीक है, ये सिमिलर वेब है, हम इसे ओपन करते हैं तो देखिए इसके अंदर इसकी ट्रैफिक कितनी आ रही है, 314.5 के विजिटर्स हैं, तो इसके अंदर इसकी ट्रैफिक क्या आ रही है, बहुत ज़्यादा आ रही है। अब हम चले जाते हैं A H ref, A H ref D R, sorry A H ref traffic checker के ऊपर। अब हम इस वेबसाइट का नाम कॉपी कर रहे हैं, टाइम बिजनेस न्यूज़, हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं, चेक नाउ कर रहे हैं, वो वेरिफिकेशन हमसे पूछ रहा है और ये साथ ही हमें बता रहा है कि टोटल ट्रैफिक वैल्यू इतनी है और टोटल ट्रैफिक कितनी है, 57.4। तो देखिए हमारे पास तीन जगह से हमने ट्रैफिक देखी, तीनों जगह से थोड़ा थोड़ा डिफरेंस आया, लेकिन जो हम सबसे बेहतर कंसीडर करते हैं वो किसको करते हैं, ahref को, ठीक है। उसके अलावा हम एस ई ओ क्वैक को भी यूज़ करते हैं और इसके अलावा हम सेमरिश को भी प्रेफर कर देते हैं। अच्छा, जब हमने इसको देखी है तो इसके साथ ही हमारे पास तीन चार टॉपिक्स और निकल आए। ये देखें, अगर आपको कोई ये आके कहता है कि मुझे यूएस ट्रैफिक वाली साइट्स चाहिए तो आप वो कहाँ से चेक करेंगे? डेफिनेटली ahref से। ये देखें, हमें सबसे ज़्यादा बता रहा है कि यूएस से हमारे पास 62% ट्रैफिक आ रही है, इंडिया से 6% आ रही है, यूनाइटेड किंगडम से 5% आ रही है। तो हम ये क्या कर सकते हैं, ahref से भी बता सकते हैं हमारी वेबसाइट के ऊपर किस कंट्री से ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है। प्लस हमारे पास एक और ऑप्शन भी है, सिमिलर वेब। अगर मैं सिमिलर वेब में ही थोड़ा सा नीचे जाता हूँ तो हमारे पास अगेन क्या चीज़ आ रही है, ट्रैफिक। इसके अंदर ये हमें बता रहा है कि यूनाइटेड स्टेट से 23% आ रही है, इंडिया से 14%, पाकिस्तान से 12.2%। तो देखें हर जगह पे मैट्रिक्स डिफरेंट होते हैं, लेकिन जो ahref है वो ज़्यादा फोकस कर रहा होता है ऑन the spot, क्योंकि उसका क्रोलर उसी टाइम चेक करके लाइव जो है वो निकाल रहा होता है। और ये जो हमारे पास सिमिलर वेब है तो इन्होंने कुछ मतलब कि एस्टिमेशन होती है, आल्दो ना ahref ओरिजिनल दे रहा है, ना सिमिलर वेब दे रहा है, ना एस ई ओ क्वैक दे रहा है। जो एग्जैक्ट हमारे पास नंबर दे रहा होता है वो हमें देता है गूगल एनालिटिक्स, लेकिन वो वेबसाइट के ओनर के पास ही उसके पास एक्सेस होता है, ठीक है। तो this is DR domain rating. जिस तरीके से हमारे पास domain अथॉरिटी थी, इसी तरीके से हमारे पास Domain Rating है। ओके, इसकी समरी में चले जाते हैं। टाइप ऑफ एसईओ टूल्स हमने देखी कि एक जो ahref है वो एक एसईओ टूल है जो कि बहुत ही पावरफुल है। एक्चुअली असल में ये बहुत महंगा है, जिस तरह नाइन्टी नाइन डॉलर पर मंथ है और वो भी इसका सबसे छोटा पैकेज है, तो बहुत से लोग इसको यूज़ नहीं करते। लेकिन पहले ये होता था हमारे पास कि ahref हमें जिस तरह ट्रैफिक, DR और इस टाइप की चीज़ें बहुत ही कम बताता था, और वो उसके एक ट्रायल वर्जन में होती थी जो कि सेवन डॉलर का सेवन डेज़ के लिए आता था। लेकिन अब क्योंकि ahref ने इसको बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव कर दिया नाइन्टी नाइन डॉलर्स में और कोई भी ट्रायल वर्जन नहीं रहा, तो उसने अपनी कुछ जो फीचर्स हैं वो फ्री कर दिए हैं। जिस टाइप से अभी हमने ट्रैफिक निकाली तो पहले वो ट्रैफिक हमें अलहदा से नहीं बताता था, वो हमें कहता था कि पेड वर्जन लो और इसमें ही हम आपको बताएंगे। अच्छा, इसके बाद मीनिंग ऑफ Domain Rating, वो मैंने बता दिया कि डिफरेंट वेबसाइट हर जो है वेबसाइट को एक नंबर देती हैं, this is called domain rating. अच्छा, व्हाट डू यू, अच्छा हम डीए यूज़ क्यों करते हैं? हम डीए इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये ईजी टू यूज़ है और सबसे पहले डीए ही कंसीडर किया जाता था, ahref बाद में आया और ahref ने जो ratting भी है वो बाद में आई है। आ, ये है कि ahref क्योंकि एक पेड टूल भी है, इस वजह से जो है वो बहुत ही कम यूज़ होता है। डीए क्योंकि पास हमारे पास एक्सटेंशन में आ जाता है तो ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट लोग डीए ही यूज़ करते हैं, लेकिन जो कुछ एडवांस एसईओ करते हैं वो dr को ज़्यादा कंसीडर करते हैं।
उसके अलावा हम वेबसाइट की प्रोफाइल देख सकते हैं ahref से, क्योंकि अभी मेरे पास प्रीमियम ahref अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं आपको ओपन करके दिखाता कि ये आपको बहुत ही अच्छे मैट्रिक्स प्रोवाइड करता है। इसके अलावा टिप्स एंड ट्रिक्स आपके पास यही है कि आप डी ए को ही ज़्यादा कंसीडर करें, dr पे इतना ज़्यादा फोकस ना करें, क्योंकि आपको पेड सब्सक्रिप्शन इसके लिए बाय करनी पड़ेगी। होप सो आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।